नमस्कार दोस्तों, मैं उमेश शर्मा Chart Analysis चैनल पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में मैं आपको जो स्टॉक्स बताने वाला हूं वो अगर कल के दिन अगर आप बाइंग करते हैं तो बड़ा पैसा आप बना सकते हैं। इसके साथ साथ आज की वीडियो में मैं आपको निफ्टी और bank nifty की पूरी एनालिसिस करके बताऊंगा बताऊंगा वो लेवल जिस लेवल पे आप बाइंग या सेलिंग करके अच्छा खासा पैसा बना सकते हैं। तो अगर आप पैसा बनाने में इंटरेस्टेड है तो ये वीडियो शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मेरे पीछे देख रहे हैं आप चार्ट, और मेरे पीछे आ, मैं आपको लगा देता हूं आपके सामने पहले निफ्टी का चार्ट। तो निफ्टी देख रहे हैं दोस्तों, अभी जो निफ्टी का प्राइस चल रहा है, करंट मार्केट प्राइस की अगर मैं बात करूं, मैं सारी लाइनें हटा देता हूं पहले। तो करंट मार्केट प्राइस है निफ्टी का 18,052, 18,052 के आसपास है। और निफ्टी फिलहाल अपने रेजिस्टेंस पे काम करा रहा है। तो इसका जो रेजिस्टेंस बनता है वो है 18,100 का। ये एक रेजिस्टेंस लाइन है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। निफ्टी का जो रेजिस्टेंस है वो 18,100 के आसपास का है। अभी करंट मार्केट प्राइस है 18,050 का, तो यहां से 50 पॉइंट दूर है। अगर 50 पॉइंट्स ऊपर जाता है, निकलता है, 18,100 ब्रेक करता है, तो वहां से आप इसमें क्या बाइंग करके चल सकते हैं, क्योंकि बहुत अच्छा रेजिस्टेंस लेवल है और 18,100 के ऊपर मार्केट में बड़ी तेजी आएगी। इसके साथ साथ हमें कुछ कंफर्मेशंस जो मिल रही है वो एमएसीडी के इंडिकेटर से भी देखने को मिल रही है। एमएसीडी की फुल फॉर्म होती है मूविंग एवरेज कन्वर्जन डाइवर्जेंस। तो जब भी हमें रेजिस्टेंस पे डाइवर्जेंस देखने को मिलते हैं तो हम कई बार वहां पे पोजीशन शॉर्ट बना देते हैं, और जब हमें रेजिस्टेंस के ऊपर डाइवर्जेंस की जगह कन्वर्जेंस देखने को मिल जाते हैं तो वहां पे हम क्या करते हैं, पोजीशन अपनी बाय बना के चलते हैं। तो इस केस में भी सेम ऐसा ही दिखाई दे रहा है। अगर मैं इसका टाइम फ्रेम को और भी छोटा कर दूं तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, अवरली का चार्ट ले लेता हूँ, और अवरली के चार्ट पे भी अगर हम देखेंगे तो कहीं से भी किसी भी तरीके के डाइवर्जेंस नहीं है। तो ये जो बार्स है जो नीचे की तरफ जा रही थी, अब ये धीरे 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 ऊपर की तरफ जा रही है, और प्राइस भी अगर तेजी से ऊपर की तरफ निकलता है तो आप ये मान के चलिए कि 18,100 के ऊपर अच्छी खासी तेजी देखने को मिलती है। ये कुछ इंडिकेशंस होती हैं जो हमें इंडिकेटर से निकालनी पड़ती है। ये नहीं कि भाई ओवरबॉट हो गया, ओवरसोल्ड हो गया, इस लाइन ने उस लाइन को काटा तो बाय सेल कर लिया। इंडिकेटर से ये नहीं लिया जाता है, इंडिकेटर से कंफर्मेशन ली जाती है, डाइवर्जेंस लिए जाते हैं, कन्वर्जेंस लिए जाते हैं। एक्चुअल में एक कंफर्मेशन होती है जो चार्ट पैटर्न के साथ साथ आपको इंडिकेटर देता है, जिससे आपकी श्योरिटी हो जाती है ट्रेड को लेके। तो इसलिए मुझे लग रहा है कि 18,100 के ऊपर बाजार जाएगा तो तेजी आएगी। अब आप बोलेंगे भाई 18,100 के ऊपर जाएगा तो कितनी तेजी आएगी, तो उसमें मैं टारगेट आपको बताता हूँ, वो है हमारा सीधा सीधा 18,600 के आसपास का टारगेट आपको nifty में देखने को मिल जाएगा। बट आप मेरे से पूछेंगे कि भाई मैं क्या अठारह दो सौ की कॉल ले लूँ, अठारह तीन सौ की कॉल ले लूँ, तो वो आपका डिसीजन है, क्योंकि हम तो हर जगह पे यही बोल के चलते हैं कि आप मंथली एक्सपायरी पे काम करें और इसके एट द मनी पे या फिर आईटीएम पे काम करें, वो ज़्यादा बेटर रहेगा। बट अगर आप अठारह पाँच सौ, अठारह छः सौ की कॉल ले लेते हैं तो फिर वो रिस्क आपका अपना होगा, क्योंकि वहाँ पे नुकसान के चांसेस ज़्यादा होंगे। कई बार हमारी डायरेक्शन सही होती है बट हम पैसा नहीं कमा पाते ऑप्शन में। उसका रीज़न क्या है, क्योंकि हमारा स्ट्राइक का जो चयन होता है वो बहुत ज़्यादा गलत होता है। साथ साथ एक्सपायरी भी हम गलत ले लेते हैं, क्योंकि कच्चा लालच कर लेते हैं, सस्ता मिल रहा है ना तो ले लेते हैं। सस्ते के चक्कर में रहोगे तो कभी पैसा नहीं कमा पाओगे। एक्चुअल में मैं ये बात ऑप्शंस को लेके कर रहा हूँ। ऐसे ही दोस्तों हमने आईटीसी आपको रिकमेंड करा था अभी आपको कुछ दिन पहले, और आईटीसी का अभी रेट तो वैसे चल रहा है 354 के आसपास, बट आज जो इसने आईटीसी ने हाई बनाया है, आज का हाई देख लेते हैं, वो है 358.50। और हमने आपको आईटीसी कितने बाय कराया था, 351 के ऊपर, आपको याद होगा, तो 351 के ऊपर बाय कराया था। सेम वही देखने को मिला था, 351 से ये 358.50 चला गया है, तो अच्छी खासी तेजी हमें देखने को मिली है। तो वहीं पे रेजिस्टेंस के ऊपर हमें क्या थे, कन्वर्जेंस दिखाई दे रहे थे, तो जिस वजह से हमें हमें वहां पे तेजी देखने को मिली। क्योंकि देखो क्या होता है कि जब भी हम Support & Resistance पे काम करते हैं तो वहां पे भी हमें डाइवर्जेंस कन्वर्जेंस की कंफर्मेशन लेनी पड़ती है। सेम ऐसे ही यहाँ पे देखने को मिला था, और जैसे ही धीरे धीरे बाजार ऊपर गया तो हमने वहां पे बाय कराया, क्योंकि यहाँ पे किसी भी तरीके के डाइवर्जेंस नहीं थे। समझना पड़ेगा आपको इस बात को जब आप Technical Analysis करते हैं। Technical Analysis एक्चुअल में बहुत ईजी है, बट हमें इतने ज़्यादा मुश्किल तरीके से पढ़ाया जाता है, ऐसे ऐसे वर्ड्स नए नए आपको बताए जाते हैं, आ, कुछ स्ट्रेटजीज या फिर कोई ट्रिक्स टेक्निक्स के ऊपर आपको इतना ज़्यादा मतलब कंफ्यूज कर दिया जाता है कि आप बेसिक्स चीज़ों को समझ ही नहीं पाते। जब तक आप अपना बेसिक्स क्लियर नहीं करेंगे तब तक आपको ये सारी चीज़ों की समझ नहीं आ पाएगी। तो बेसिक्स समझना बहुत ज़रूरी है। टेक्निकल इतना ईजी है। देखो मैं जब भी Technical Analysis करता हूँ, जो चार्ट आपको रिकमेंड करता हूँ, बहुत ईजी तरीके से करता हूँ और उसमें पैसा बन रहा है, पैसा पैसा आना चाहिए। मैटर ये नहीं है कि आप पचास तरीके के इंडिकेटर यूज़ करो या दस तरीके के चार्ट पैटर्न यूज़ करो या फिर आप बार चार्ट लाइन चार्ट लगा रहे हो, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड बना रहे हो चीज़ों को, उससे पैसा नहीं बनेगा। पैसा आसान चीज़ों से बनता है, तो हमेशा आसान चीज़ें लेके चले। कहते हैं ना कि अगर आपको दूर जाना है तो सामान हल्का लेके चलना पड़ेगा। तो इसलिए कहता हूँ कि जब आप Technical Analysis करते हैं तो चार या पांच चीज़ें ही मार्केट में काम करती हैं, उस पर आपको परफेक्शन लेनी पड़ती है, देन फिर आप अच्छे ट्रेडर या फिर एनालिस्ट बन पाते हैं। तो आशा करूंगा ये जो पॉइंट मैंने आपको बताया वो आपको समझ में आ गया होगा। सेम यहाँ पे मैं आपको bank nifty का चार्ट दिखा देता हूँ। तो bank nifty का लेवल बहुत इजी है, मैंने कल भी रिपीट करा था कि अभी ये इकतालीस हज़ार छः सौ तक जाएगा, फोर्टी वन थाउजेंड माफ़ कीजिएगा एट हंड्रेड तक जाएगा। और फोर्टी वन थाउजेंड एट हंड्रेड के बाद फिर अगर ये आ, काम कराता है उस लेवल के ऊपर तो फिर तेजी आएगी। बाकी bank nifty में इतना ज़्यादा कुछ खास है नहीं। आ, इसके अलावा आ, मैं एक स्टॉक आपको रिकमेंड करने वाला हूं और कल के दिन के लिए, और आशा करूंगा कि कल के दिन आप अगर आप इस स्टॉक में ट्रेड करेंगे तो पैसा कमाएंगे। बाकी हमारा जो चैनल है वो एक एजुकेशनल चैनल है, हमारे पता है कि किसी स्टॉक में इंडेक्स में कोई ट्रेड करते हैं तो नुकसान या फिर प्रॉफिट आप ही का है। तो एक यहाँ पे अगर बात करेंगे तो मैं अवरली चार्ट आपको दिखाना चाहूँगा आईसीआईसीआई बैंक में। और आईसीआईसीआई बैंक में कुछ चीज़ें हैं, यहाँ पे अगर देखेंगे तो यहाँ पे ये क्या है, एक सपोर्ट पे काम करा रहा है और सपोर्ट पे यहाँ पे क्या है, डाइवर्जेंस। और कौन से डाइवर्जेंस है यहाँ पे, पॉजिटिव डाइवर्जेंस। सपोर्ट पे हमेशा क्या देखा जाता है, पॉजिटिव डाइवर्जेंस। साथ साथ एक पैटर्न बन चुका है जिसको बोलते हैं हैमर। तो यहाँ पे जो कंफर्मेशन आ रही है वो तीन तरीके से आ रही है। एक तो सपोर्ट बन गया चार्ट पैटर्न के अकॉर्डिंगली, दूसरा इंडिकेटर ने डाइवर्जेंस दे दिए हैं, तीसरा कैंडलस्टिक ने हैमर दे दिया है। तो मेरे हिसाब से नौ सौ आठ रुपये का रेट बहुत अच्छा हो सकता है। आप आईसीआईसीआई बैंक को बाय कर सकते हैं। Stop Loss मैं आपको बता देता हूं कि क्या Stop Loss इसका रह सकता है। आईसीआईसीआई बैंक का जो Stop Loss रहेगा वो 897 का रहेगा। और अगर मैं टारगेट की बात करूं तो टारगेट जो है इसका वो नौ सौ पच्चीस रुपये के आसपास रह सकता है। तो 897 का एसएल है। तो काफ़ी लोग मेरे से पूछेंगे भाई एसएल क्या रहेगा, तो 897 का एसएल है और एसएल जरूर लगाया करिए, एसएल के बिना कोई भी ट्रेड ना करिए। और जो लोग हैं जो ऑप्शंस पे काम नहीं कर पा रहे तो एटलीस्ट इसके इक्विटी में काम कर लीजिए, इसके कैश में स्टॉक उठा लीजिए। काफ़ी लोगों को कन्फ्यूजन होती है क्योंकि काफ़ी कॉल्स आते हैं, वो कहते हैं जी मेरे को ऑप्शन समझ में नहीं आता। तो ऑप्शन या तो समझो, उसको पढ़ो, कोर्सेज हैं उसको पढ़ो, उसकी स्ट्रेटजीज को समझो, उसके ग्रीक्स को समझो, और नहीं समझना तो सीधा सीधा बात है भैया सिर्फ कैश मार्केट में काम करो। पहले भी कैश मार्केट में काम होता था, जो नहीं ऑप्शन में काम होता है। लास्ट ईयर सीरीज बनाई थी मैंने, कैश मार्केट में काम करके पाँच लाख के चौबीस लाख रुपए करे थे और सारा ट्रेड मेरा कैश मार्केट में था। दो साल से मैं उसमें काम कर रहा हूँ। हाँ, अब मैं ऑप्शंस में काम करता हूँ, पहले भी ऑप्शन में काम करता था, बट वो दिखाने के लिए आपको एक सीरीज़ बनाई थी और अच्छा खासा रिस्पॉन्स उसमें मिला था। तो भाई कैश मार्केट में भी पैसा बनता है। और काफ़ी लोग बोले कि भाई शॉर्ट सेलिंग नहीं हो सकती, शॉर्ट सेलिंग हो सकती है, इंट्राडे में पोजीशन अपनी कवर करके चल सकते हैं, फ्यूचर से तो बहुत ज़्यादा बेटर है। अब एक आईसीआईसीआई बैंक है जो रडार में है हमारी, जो अच्छा खासा पैसा दे सकता है। बाकी आ, मैं आपको दिखा देता हूँ अपना चैनल, पब्लिक चैनल, अगर आपने ज्वाइन नहीं करा है तो ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे है, ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा आपको इसमें। तो यहाँ पे भी हम क्या करते हैं, पब्लिक चैनल पे भी हम चार्ट मैसेज चार्ट भेजते रहते हैं। जैसे आईटीसी का कप विद हैंडल पैटर्न बना था, अब बना हुआ है वो, उसके ऊपर ऑलरेडी हमने वीडियोस बनाई हुई है, आ, उसको जाके चेक कर सकते हैं। क्यूमिन्स इंडिया रिकमेंड करा था। चलो एक स्टॉक और है, आ, मैं आपको बता देता हूँ, वो है क्यूमिन्स इंडिया। क्यूमिन्स इंडिया का चार्ट देख लेते हैं। और क्यूमिन्स इंडिया भी आज हमने आपको शॉर्ट कराया था, यहाँ पे देख लेंगे एग्जैक्टली इधर शॉर्ट कराया था इस लेवल पे, और उसके बाद इसमें गिरावट देखने को मिली क्योंकि पैटर्न बना हुआ था शूटिंग स्टार। तो खैर उसका टारगेट तो आ गया, अब इसको अवॉइड कर देंगे। बाकी आ, कुछ और स्टॉक्स हैं जो अच्छे हैं, जैसे डीएलएफ है, जिसको मैं काफ़ी टाइम से रिकमेंड कर रहा हूं कि भाई डीएलएफ को बाय करके चल सकते हैं, अच्छा स्टॉक है, अभी 385 के आसपास चल रहा है, डिस्काउंट पे मिल रहा है आपको। इसमें पुल बैक, जो वीकली चार्ट पे पुल बैक देखने को मिला है, जिसकी वजह से इसमें एक बड़ा टारगेट देखने को मिल सकता है। तो अच्छी अपॉर्चुनिटी है आपके पास, आप डीएलएफ में भी अपनी पोजीशन बाय बना के चल सकते हैं, बट इसके ऑप्शन में काम मत करिएगा। यहाँ पे आप स्पॉट मार्केट में ट्रेडिंग कर सकते हैं अपने हिसाब से, जो आपके पास फंड है उसके अकॉर्डिंगली आप शेयर्स खरीद के चलिए। देखिए क्या होता है ना कि हम जब ट्रेडर होते हैं, ट्रेडिंग करते हैं, तो हमें लगता है कि सब कुछ एक ही दिन में हो जाए, दो दिन में अमीर बन जाऊँ, चार दिन में अमीर बन जाऊँ। बट इसके साथ साथ इन्वेस्टिंग भी बहुत ज़रूरी है। आप ना अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई करके चले। डीमेट अकाउंट अलग होना चाहिए, साथ साथ आपका डीमेट अकाउंट मतलब ट्रेडिंग अलग होना चाहिए और इन्वेस्टिंग का अलग होना चाहिए। तो मैं कुछ स्टॉक्स आपको बताऊंगा अब यहाँ से कि इन्वेस्टिंग के स्टॉक कौन से हैं। जैसे आईटीसी मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है, डीएलएफ बहुत अच्छा लग रहा है मेरे को। तो ये स्टॉक्स अलग पोर्टफोलियो में आप इन्वेस्टिंग के लिए ले सकते हैं, रख लीजिए, उसमें अच्छा खासा रिटर्न आपको देखने को मिलेगा। और ट्रेडिंग के लिए तो दोस्तों हम आपको डेली बेसिस पे बताते रहते हैं, डेली बेसिस पे कुछ ना कुछ मुनाफा आपको होता ही है। बाकी एक हमारा प्राइवेट टेलीग्राम चैनल है जिसमें हम अपने कोर्स के स्टूडेंट्स को ऐड करते हैं। तो यहाँ पे तो भैया हम हमारा काम ही है आपको ट्रेड कराना है यहाँ पे। बेसिकली क्या है, इसमें हम आ, कुछ बाइंग सेलिंग रिकमेंड भी कर देते हैं। जैसे आज हमने कि तो कितने सारे मैसेजेस हैं, अगर आप देखेंगे तो मैसेजेस भरे पड़े हैं उसमें। एच सी एल टैग बताया था, हिंडाल्को बताया था, सब सेल में बताया था और मार्केट गिरा भी उसके बाद। टाटा केमिकल, क्यूमिन्स इंडिया, इसके साथ साथ M R F, M C X, R B L bank, Cipla, Mindtree, और कुछ में तो टारगेट्स भी देखने को मिले। तो बेसिकली क्या होता है, और इसमें कुछ बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन भी करते रहते हैं हम। जैसे आईसीआईसीआई बैंक में लिख दिया था बाय, तो एक हिंट भी देते हैं। तो ये प्राइवेट टेलीग्राम चैनल है, ये कोर्स के स्टूडेंट्स को मिलता है, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा चार्ट्स भेजते हैं और बाइंग सेलिंग के रिकमेंडेशंस भी करते हैं। बट ये मिलते का मिलेगा कोर्स के स्टूडेंट्स को, आ, क्योंकि देखो जब तक आपको टेक्निकल्स नहीं आएगा तब तक आप इस हमारे प्राइवेट वाले ग्रुप को समझ नहीं पाएंगे। और हाँ, ये इस एक चीज़ और बता देता हूँ आपको मैं, जो लोग प्राइवेट टेलीग्राम चैनल के साथ जुड़े हुए हैं वो डेली बेसिस पे पैसा बना रहे हैं मार्केट से। वाकई में बहुत सारे स्क्रीनशॉट हमारे डेली बेसिस पे आते हैं और सीखने को भी मिलता है। लर्निंग के साथ साथ अर्निंग हो रही है, आप सीख भी रहे हो, पैसा भी बना रहे हो। बहुत अच्छा नहीं है आपके लिए कि मतलब एक तो होता है कि ब्लाइंडली पैसा बना रहे हो या फिर आप सिर्फ सीख रहे हो, तो दोनों चीज़ें हो रही है कि एक तो आप पैसा भी बना रहे हो और सीख भी रहे हो, तो दोनों हाथ में लड्डू है ना आपके। तो ये प्राइवेट टेलीग्राम चैनल आपकी हेल्प इस तरीके से करता है। और साथ साथ आपको कहना चाहूँगा कि अगर आप इस तरीके से Technical Analysis सीखना चाहें तो राइट में वीडियो देख रहे हैं, बेसिकली प्लेलिस्ट है हमारी जिसमें हमने Basics of Stock Market में उससे रिलेटेड कुछ वीडियोस बनाई हैं। भाई टेक्निकल्स क्या होता है, कैंडलस्टिक क्या होता है, चार्ट पैटर्न क्या होते हैं, इसके साथ साथ ह्यूमन साइकोलॉजी के ऊपर वीडियो बनाई है, Swing Trading के ऊपर, इंटर ट्रेडिंग के ऊपर, इन्वेस्टिंग के ऊपर बहुत सारी वीडियोज़ हैं हमारी। वो जो बिगनर्स हैं उनको उससे काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो जो वीडियो मैंने बताई है प्लेलिस्ट में जाके चेक करिए और सारी वीडियोस आप देखिए, काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। बट अगर आप चाहते हैं भाई मेरे को एडवांस सीखना है, एडवांस सीख के ट्रेड करना है, पैसा बनाना है, तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, आपको हमारी वेबसाइट पर जाना पड़ेगा, विजिट कर लीजिए एक बार, जो कि है chart analysis dot C O dot in, link नीचे डिस्क्रिप्शन पे है। वहाँ पे हमारा Technical Analysis का कोर्स है सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे का, 28 वीडियोस है, 10 आवर्स का कोर्स है, candlestick chart pattern indicator, Dow theory, Elliott wave theory, time frame का कॉम्बिनेशन, डिमांड सप्लाई साइकोलॉजी, ये सारी चीज़ें।
बहुत ज़्यादा डिटेल में समझाया हुआ है। साथ साथ कहना चाहूँगा, इसमें बेसिकली टेक्निकल हेल्प क्या करता है, आपके स्टॉक के सिलेक्शन के लिए हेल्प करता है, भाई कौन सा स्टॉक कब खरीदना है, कब बेचना है, टारगेट क्या होगा, Stop Loss क्या होगा, इसके साथ साथ प्रॉफिट कहाँ बुक करूँ मैं इसमें, और ये काफ़ी चीज़ें जो हैं इसमें पता चल जाती हैं। साथ साथ आपको बोलना चाहूँगा कि इसमें एक तो प्राइवेट टेलीग्राम चैनल जिसमें पर्सनल रिकमेंडेशंस आती है हमारी, साथ साथ लाइव मार्केट में वेबिनार करेंगे। कल का वेबिनार है, कल भूलिएगा मत, कल लाइव मार्केट है और कल लाइव मार्केट में वेबिनार करने वाला हूँ, मॉर्निंग में वेबिनार हमारा हो जाएगा। इसके अलावा मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपको कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, मुझे कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं, कभी भी कॉल करिए, व्हाट्सअप करिए, कॉल नहीं उठाऊंगा, अगर कॉल नहीं उठा पाया तो कॉल बैक जरूर करूँगा आपको, और आपकी सारी क्वेरीज जो होंगी वो मैं ही सॉल्व करूँगा। तो यहाँ पे आपका डायरेक्टली मेंटोर से आपको सपोर्ट मिल रहा है, तो वो आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा, क्योंकि हमारे बीच में गैप नहीं होना चाहिए। आप स्टूडेंट है, मैं टीचर हूँ, तो हमारे बीच में गैप नहीं होना चाहिए। आपके जो डाउट है वो मेरे से ही पूछेंगे। तो हाँ, हालांकि हमारे कोर्सेज ऑनलाइन है, बट हम फील सारा ऑफलाइन का देंगे, और जो वीडियोस हमने प्रोडक्शन हाउस से शूट करेंगे तो ऐसा लगेगा मैं आप ही को पढ़ा रहा हूँ। तो वीडियो देख रहे हो, डाउट आया, उठाया फ़ोन, मेरा नंबर है नीचे, पर्सनल नंबर, कॉल कर दिया, आपकी क्वेरी मैं सेम डे सॉल्व कर दूंगा। साथ साथ कहना चाहूँगा दोस्तों, हमारा Option Strategy का भी कोर्स है। जितने हमारे टेक्निकल के स्टूडेंट्स हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि भाई ऑप्शंस का कोर्स ले लीजिए। रीज़न उसका क्या है मैं आपको बता देता हूँ। सबसे बड़ा रीज़न उसका ये होता है कि जब भी आप ऑप्शन का कोर्स लेते हैं तो ऑप्शंस की नॉलेज आपको होती है। सिर्फ ऑप्शन में बाय और सेल नहीं होता, कॉल खरीद ली, पुट खरीद लिया, इसके साथ साथ आपको समझना पड़ता है उसके ग्रीक्स के बारे में, उसके ऑप्शन चेन के बारे में, और भी बहुत सारी चीज़ें होती है, स्ट्रेटेजीज होती है, उसके पे ऑफ्स होते हैं। ये सारी चीज़ें आपको डिटेल में समझनी पड़ती है। जब आप डेली बेसिस पे पैसा कमा रहे हैं Technical Analysis, तो भाई ऑप्शन में भी थोड़ी बहुत इन्वेस्टमेंट कर दीजिए। ये इन्वेस्टमेंट है, ये खर्चा नहीं है, इसको ध्यान में रखिएगा। और अगर आप चाहें तो सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे में टेक्निकल प्लस ऑप्शन का कॉम्बो भी ले सकते हैं। वीडियो लाइफ टाइम के लिए आपकी रहेगी, पीडीएफ फाइल आपको मिलेगी। कोई डाउट है, कोई करिए तो नीचे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं आप। साथ साथ कहना चाहूँगा, दो ब्रोकर के लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, दोनों में से किसी में भी डीमैट अकाउंट ओपन कराएंगे तो वीकेंड की वेबिनार्स के साथ साथ, यो लाइव मार्केट की वेबिनार के साथ साथ टेन थाउजेंड की वर्थ की ई बुक्स भी आपको दी जाएगी। तो आज की वीडियो में जो मैंने आपको निफ्टी के बारे में, बैंक निफ्टी के बारे में, आईसीआईसीआई बैंक के बारे में, डीएलएफ के बारे में, आईटीसी के बारे में जो रिकमेंडेशंस दी है, तो, तो उसके हिसाब से अगर आप कल ट्रेड करेंगे तो पैसा आपका जरूर बन सकता है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।